किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम सरसों की तेजी मंदी के बारे में बात करेंगे। इस समय पर ज़्यादातर क्षेत्रों में सरसों की हार्वेस्टिंग शुरू हो चुकी है और आने वाले 10 से 15 दिनों के दौरान लगभग सभी क्षेत्रों में सरसों की हार्वेस्टिंग हो जाएगी। लेकिन सवाल ये आता है कि मार्च अप्रैल महीने में Sarso ka bhav क्या रहेगा, क्योंकि इस समय पर नई सरसों का बहुत ही अच्छा भाव चल रहा है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से सरसों के भाव में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली और इस समय पर रूस और युक्रेन के बीच में भी भयंकर युद्ध चल रहा है, जिस युद्ध के कारण सरसों के भाव में तेज़ी आने की संभावना बन रही है। तो इस समय पर किसानों के मन में यह सवाल बहुत ज़्यादा चल रहा है कि मार्च और अप्रैल महीने में Sarso ka bhav क्या रहेगा, क्या सरसों दस हज़ार के पार पहुंच जाएगी या सरसों के भाव फिर से डाउन हो जाएंगे। तो हमने सरसों के भाव के लिए एक स्पेशल रिपोर्ट तैयार की है, तो पूरी रिपोर्ट के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, इस समय पर देश की सभी मंडियों में नई सरसों की बम्पर आवकें देखने को मिल रही हैं, लेकिन बम्पर आवकें होने के बाद भी नई सरसों के ज़बरदस्त भाव देखने को मिल रही हैं। अगर वर्तमान समय के नई सरसों के भाव के बारे में बात करें तो इस समय पर नई सरसों का भाव सात हज़ार के आसपास चल रहा है और कुछ मंडियों में सरसों का भाव सात हज़ार से भी ऊपर चल रहा है। चलिए अब आगे के भाव अपडेट के बारे में बात करते हैं, मतलब कि मार्च और अप्रैल महीने के दौरान अब Sarso ka bhav क्या रहेगा। तो आने वाले कुछ दिनों के दौरान सरसों के भाव में जोरदार तेजी आने की संभावना बन रही है। अगर इस तेजी आने के कारण के बारे में बात करें तो सरसों के भाव में तेजी आने का प्रमुख कारण है रूस युक्रेन युद्ध। किसान भाइयों, युद्ध तो रूस और युक्रेन के बीच में चल रहा है, लेकिन इस युद्ध का असर हमारे भारत में भी पड़ रहा है, क्योंकि रूस और युक्रेन युद्ध के बीच सूरजमुखी के तेल की सप्लाई पर गहरा असर पड़ा है। दोनों देशों के बीच युद्ध के कारण खाद्य तेलों की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है, क्योंकि हमारे देश में हर साल 25 लाख मीट्रिक टन सूरजमुखी तेल का आयात होता है, जिनमें से सत्तर प्रतिशत यूक्रेन से तथा बीस प्रतिशत रूस से आता है। और इस समय पर रूस और युक्रेन में युद्ध चल रहा है, जिसके कारण सूरजमुखी के तेल का आयात बंद हो गया है, जिसके कारण खाद्य तेलों के भाव में बहुत ज़्यादा महंगाई आएगी और खाद्य तेल महंगे होंगे तो तिलहनी फसलों में भी ज़ोरदार तेज़ी आएगी और इसी कारण से इस समय पर सोयाबीन और सरसों बहुत ही अच्छे भाव में बिक रहे हैं। किसान भाइयों, इस समय पर अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भी सरसों की मांग बढ़ गई है और सूत्रों के हवाले से यह खबर आ रही है कि इस साल भारत सरकार ने पांच देशों से सरसों निर्यात सौदा तय किया है, मतलब कि इस बार पांच दूसरे देशों में सरसों का निर्यात होगा।
जिसके कारण सरसों के भाव में जोरदार तेजी आने की पूरी संभावना है। अगर किसान भाइयों बात करें कि तेजी कितने दिनों में आएगी और कितनी तेजी आएगी, तो मार्च और अप्रैल महीने के दौरान यह तेजी आने की संभावना है और तेजी कितनी आएगी इसके बारे में हम स्पष्ट तो नहीं कह सकते, लेकिन मंडी एक्सपर्ट के मुताबिक सरसों दस हज़ार के पार जाने की पूरी संभावना है। तो किसान भाइयों, यह थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है Sarso ka bhav कहां तक पहुंचेगा, इसके बारे में कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।